कि इस्राइल की जो जूटी प्रचार है, कि वो हमस के खिनाफ है, इसको भी आज हम चुनौती देते हैं, और हम कहते हैं, कौन सा हमस है वेस्ट बैंक में, कौन सा हमस है जिसकी कारण आपके वे गाज़ा में नहीं, आप आज वेस्ट पर भी हमला कर रहे हैं, इस इस पश्ट है, कि आपका वो दूश ये क्या है, और हम इसको समझ रहे हैं, हम इसको देख रहे हैं, और उसके खिलाफ आज हम लोगी कर्थे हुए हैं, मेरे प्रिया साथियों, इसरेल की ये हमत इसलिए है, क्योंकि अमरीका का पूरा ताकत इसरेल के साथ लगा हुआ है, कि कि शर्म की बात है, कि आज ये बड़ बड़ा त्याचार हम लोग कर्पड़ा ने कर सकते हुए, आज यह हम लोग बैठ कर विरोट कर रहे हैं, आज गाजा में, इस वक्त, इस पर, इस रेल की बहुत दाक्ते गाजा में जाकर, बच्छों को, महियों को, कतले आम कर रहे हैं, मार रहे हैं, पुरा हस्पटालों का, बामिन के साथ और अटैक्स के साथ, हस्पटालों में, ये वाकर ने हैं तो क्या है? और आज दुनिया देख रही है आज उनाइटिग डिशन्स में ये हालात बने है कि बच्चों की कत्रयां में भी सम राजवाद अपनी गंडी राजवीद को कर रही है और आज हम लोग इस बात के लिए भी खड़े हैं हम दुनिया को बताना जाते हैं कि हिंडुस्तान सरकार में जो शर्ण नाक अबस्टेंशन किया है ये उनाइटिग नेशन्स में ये कपे हिंडुस्तान के जल्ता की आवाज नहीं है साथियो ये आज हम बताना चाहते है आपे सुना हमारी तिहास क्या है हमारी देश की तिहास क्या है और आज ये मोजी सरकार पुड़ी देश की तिहास को एक तरफ रख कर अमरीका के एक सबड़नेट अलाइट के रूप में अच्टेट करते हैं इसे कैरल की मुख्य मंत्री है एक ही माथ्य ये मुख्य मंत्री है जो यहाँ कड़े होकर धर्दा में शामिल होकर वो कह रहे हैं कि हम फिलिस्टीनी जल्ता के साथ है ये क्यों ये हमारे दाइटव है कि सामाजवाब के खिलाब फिलिस्टीनी जल्ता के साथ एक जुटत प्रकट करके हम आगे पढ़ें और आखिम में मैं ये भी कहना चाहाए कि सामराजबाद विरुद युद है ये धानने की युद नहीं है बहुत लोग यहां हमारे देश में ये कहने का प्यास कर रहे है कि बहुत दोड़ी जो किया सही किया धरब के नाम पर उनकी संकी उनकी सामगादा एक सोच इस सरकार को प्रभावए कर रही है हम कहते हैं ये धेश बचाने का ये एक संधष है और CPN उस संधष के साथ है और हम पूरी जंता से लेश की जंता से अपील करते हैं आओ इस संधषच में alors, on study together on our people, we Palestine, support the political solution suggested by the United Nations of two nations, israel will live in peace when Palestine's land, the Palestinians' rights will be guaranteed and that is what we stand for. We demand an immediate humanitarian ceasefire, we demand the raising of the blockade to ensure humanitarian aid and we demand that the world and its leaders recognize the fundamental right of Palestinians to exist. देश की जीने के अधिकार और उनकी एक जुटता इनकी साथ एक जुटता प्रकर करने के लिए ये हमारा धन्मा है. और आज जब हम आवाज इठाते हैं हमारी आवाज दुनिया की उस पुरी जन्ता के आवाज है जो समझ रहे हैं कि ये जायले जायलिस्ट का जो हमला है वो किसी आतम की ग्रूप जिसको वो कहते है उसके खिराफ कते ही नहीं है उनका हमला इस बात को लेकर है कि फिलिस्टियों का देश का बुनियादी अधिकार को समाग किया जाए और पूरी फिलिस्टियों का जो जबून है उसको कब्जा किया जाए और इसलिए